अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel cook with Kafiya. तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही हेल्दी और फ़ायदेमंद रेसिपी। आप इस रेसिपी को रोज़ एक चम्मच खा लेंगे तो आपकी काफ़ी सारी परेशानी दूर हो जाएंगी, जैसे कि बालों की परेशानी, स्किन प्रॉब्लम सब दूर हो जाएंगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है आंवला। आंवला इसका जो है मेन इंग्रेडिएंट्स है। यहाँ पर देखिए मैंने ये आधा किलो आंवला लिया है। आप जितना फ्रेश आंवला लेंगे उतनी ज़्यादा आपकी रेसिपी जो है आप स्टोर कर सकते हैं, ख़राब नहीं होगी। और ये जो पत्तों के निशान है ये तो ठीक है, लेकिन आपका आंवला कहीं से भी ख़राब नहीं होना चाहिए, वरना रेसिपी जो है बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगी बनके। अब इस सारे आंवले को मैं कुकर में डाल के अच्छे से उबाल लूँगी। एक कप इसमें पानी डालना है, जो टी वाला कप होता है जिसमें हम चाय पीते हैं, उस कप से इसमें पानी डाल दें और इसको उबाल लें। दो सीटी में ही अच्छे से उबल जाएगा। अब देखिए मैंने इसको उबाल लिया है, दो से तीन सीटी में अच्छे से उबल गया है। और इसका जो पानी था, मैंने जो एक कप पानी इसमें डाला था वो मैंने रख लिया है स्टोर करके, क्योंकि हमें उसका यूज़ करना है रेसिपी में, उसको फेंकना नहीं है। अब देखिए मैंने यहाँ पर जो है एक प्लेट ले ली है, इस पर जो है मैं आंवले की सारी जो फांकें होती हैं वो निकाल लूँगी। बहुत आसानी से ही निकल जाती हैं उबल के। आपको कच्चा अगर आप करेंगे तो बहुत मेहनत लगेगी, लेकिन अगर आप इसको उबाल के बनाएंगे तो बहुत आसानी से ही निकल जाएंगी। और सारे आंवले को इसी तरीके से कर लें और जो बीज की गुठली है उसको फेंक दें और जो इसके ऊपर की फांके हैं उसको अलग-अलग निकाल के कर लें। देखिए बहुत आसानी से ही निकल जाती है। अगर आप ये ऐसे रेसिपी बनाएंगे तो आपकी मेहनत भी कम लगेगी, टाइम भी बच जाएगा और बहुत जल्दी ये रेसिपी बन जाएगी। अब मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, उसमें मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून सरसों का तेल। यहाँ पर मैं डाल दूँगी थोड़ी सी कलौंजी, इसको जो है मंगरेला भी बोलते हैं। फिर मैं डालूँगी यहाँ पर एक चम्मच सौंफ। सौंफ ज़रूर डालें, इससे जायका और फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। फिर मैं डाल रही हूँ यहाँ पर थोड़ा सा हींग। हींग से जो है इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, तो इसलिए हींग ज़रूर ऐड करें इसमें। अब इन सारी चीज़ों को ऐड करके हल्का सा ब्राउन कर लें, ज़्यादा तेज़ ना करें, इनको जलाएं ना बिल्कुल भी। बस इनका जैसे ही हल्का सा कलर चेंज हो तो इनमें खुशबू आने लगेगी। तो जब भी हम इसमें ऐड कर देंगे आंवला, जितने भी सारे आंवला मैंने इसको निकाले थे सारे इसमें ऐड कर देने हैं और इनको अच्छे से इसके तेल के साथ फ्राई कर लेना है। आंवले को आप जितना अच्छा से फ्राई करेंगे तेल में उतनी अच्छी आपकी जो है chutney बन के तैयार होगी, क्योंकि आंवले का थोड़ा टेस्ट खट्टा होता है और थोड़ा सा कसैला होता है, इसलिए आप जितना अच्छे से फ्राई करेंगे उसका टेस्ट बदलता जाएगा। और जो इसमें उबलने के टाइम पे पानी होगा वो भी इसका सारा सोख हो जाएगा। अब देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से आंवले को फ्राई कर लिया है। मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर, वन टीस्पून इसमें डालूंगी भुना ज़ीरा पाउडर और मैं इसमें डाल दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। जितना आपको नमक खाना पसंद हो उसके हिसाब से आप इसमें नमक ऐड कर सकते हैं, जितना भी आप खाते हो। अब ये सारे मसाले डाल के जो है मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि इन सारे मसालों का फ्लेवर जो है आंवले में आ जाए। और मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है तो नमक से ये और ज़्यादा अच्छे से कस जाएगा, इसका जो खट्टापन है और कसैलापन है वो दूर हो जाएगा। आंवला जो है फ़ायदेमंद तो बहुत होता है, लेकिन उसको कच्चा खाने की बात आती है तो कोई भी नहीं खाता, क्योंकि उसमें बहुत खट्टापन होता है और कड़वाहट सी भी होती है। तो आप एक बार इस रेसिपी को बना लें, आपको आंवले के सारे इसमें गुण भी मिलेंगे और टेस्ट भी बहुत अच्छा मिलेगा इसका। और इस रेसिपी से जो है आपकी काफ़ी सारी शिकायतें दूर हो जाएंगी, जैसे बालों की, स्किन की और आंखों की समस्या भी दूर होती है आंवले से। आंवला हर सीज़न में नहीं मिलता, सिर्फ विंटर्स में मिलता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा इसकी रेसिपी बनाकर खाएँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ one teaspoon red chilli powder, थोड़ी सी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी। ये सब डाल के भी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हल्दी जो है मैं कलर के लिए तो डाल ही रही हूँ, लेकिन हल्दी की जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं बहुत अच्छी होती है, तो इसलिए आप इसमें हल्दी ज़रूर ऐड करें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है गुड़। एक कटोरी मैं इसमें गुड़ ऐड कर रही हूँ। इसको मैंने अच्छे से सिलबट्टे की मदद से बारीक कूट लिया है। अब मैं इसमें जो आंवले का बचा हुआ पानी था वो इसमें ऐड कर दूँगी। आपको ये इसी स्टेज पे यहाँ पर ये आंवले का पानी ऐड करना है। अब गुड़ को अच्छे से मेल्ट कर लेना है आंवले में, बहुत आसानी से मेल्ट हो जाएगा। और पानी को जो है अच्छे से कस लेना है डाल के, ताकि सारा पानी जो है अच्छे से सोख हो जाए और अच्छे से हमारी chutney जो है बन के तैयार हो जाए। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक कटोरी गुड़ लिया था और मैं यहाँ पर आधा कटोरी ले रही हूँ चीनी। चीनी और गुड़ का जो कॉम्बिनेशन है ना बहुत अच्छा बैठेगा इस chutney में, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इससे। आप चाहें तो दोनों में से एक चीज़ भी डाल सकते हैं। चीनी अगर आप पसंद हो तो चीनी डाल दें, गुड़ पसंद हो तो गुड़ डाल दें, लेकिन आप जितना भी डाल रहे हो 600 ग्राम डालें, क्योंकि मैंने यहाँ पर 500 ग्राम आंवला लिया है, तो इससे 100 ग्राम आप मीठा इसमें ज़्यादा डालें, क्योंकि आंवले में बहुत खट्टापन होता है इसलिए। अब देखिए मैंने सारी चीज़ों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं chutney जो है अच्छे से पकने लगी है। कलर भी इसका बहुत हद तक चेंज हो चुका है, लेकिन इसमें अभी थोड़ा सा पानी और है, बहुत पतली हो रही है हमारी chutney, तो थोड़ा सा इसको हम और कस लेंगे और हल्की आंच पे जो है हम इसको और थोड़ी देर पका लेंगे। ज़्यादा हाई आंच पे इसको नहीं पकाना पूरी chutney को, हल्की ही आंच पे आप इसको पकाएं। तो आप देख सकते हैं हमारी aamle ki chutney बनके तैयार हो चुकी है। इसको aamle ki launji भी बोलते हैं और इसको मैंने थोड़ा सा पतला रखा था, ठंडे होने के बाद थोड़ी सी गाढ़ी हो जाती है ये। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपकी काफ़ी सारी प्रॉब्लम इससे दूर हो जाएंगी। और इसका टेस्ट जो है बहुत ही मज़े का होता है, बहुत ही अमेजिंग टेस्ट होता है इसका। आप इसको पराठे के साथ, रोटी के साथ खा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपीज़ के साथ। Thanks for watching.